Hello students, welcome back to my channel Vishal Gupta, आपका टीचर। कैसे हो आप सब स्टूडेंट्स? इस वीडियो में मैं आपको क्लास 12 का जो हमारा सब्जेक्ट है अकाउंटेंसी का, उसका चैप्टर नंबर वन कंटिन्यू कराने जा रहा हूँ, accounting for partnership firm fundamentals. ठीक है जी, अब इसमें हम टॉपिक जो है वो डिस्कस करेंगे इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स ड्राइंग्स। तो बच्चों ड्राइंग्स आपको पता है क्या होती है? ड्राइंग मीन्स वो अमाउंट जो विड्रॉ किया जाता है कैश या इन काइंड में by partners for their personal use. ठीक है जी, मतलब यदि वो फर्म में से कुछ पैसा निकालते हैं पार्टनर्स, जो कि एक तरह के मालिक ही हैं, तो उसमें पर्सनल यूज़ के लिए जो पैसा निकालते हैं उसको हम ड्राइंग्स बोलते हैं। सो ड्राइंग्स दो तरह से हो सकती है, आपको पता है, एक आउट ऑफ कैपिटल है और दूसरा against profit for the year, उस पर्टिकुलर ईयर में। ठीक है बच्चों, तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ड्राइंग्स अगेंस्ट कैपिटल क्या होती है बच्चों? जो ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल है उसका मतलब है withdrawal of capital and is debited to partners capital account. और वो किस कहाँ होती है? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। और इससे क्या होता है? इससे कैपिटल रिड्यूस होती है, mind it, and amount is withdrawn. और उसके बाद अगर हम बात करें interest on capital is allowed on the capital for the period capital remains in the business. जितनी देर कैपिटल बिजनेस में जितना रहेगा उसी को ही, उसी पे ही इंटरेस्ट मिलता है। जितना पैसा विड्रॉ कर लिया उसको माइनस करने के बाद मिलेगा। ठीक है, so interest is not allowed on the withdrawn capital. ठीक है बच्चे, allowed on withdrawal capital, okay. और अब हम आगे बढ़ते हैं interest against profit for the year. बच्चों, in drawings against profit for the year means drawing by a particular partner against his or her expected share of profit for the year. So drawings against profit is debited to the drawings account and not to the capital account of the partners. ठीक है बच्चों, तो अब हम आगे बढ़ते हैं कि capital on calculation of interest on drawing कैसे किया जाता है। बच्चों ड्राइंग्स का करने का तरीका पहले हम समझते हैं कि ड्राइंग्स किस तरीके से की जा सकती है। ड्राइंग्स दो तरह से होती हैं, एक इरेगुलर ड्राइंग्स, एक होती है रेगुलर ड्राइंग्स। इरेगुलर ड्राइंग्स में ना तो उनका टाइम कोई रेगुलर होता है ना अमाउंट रेगुलर होता है। उनको जितनी ज़रूरत होती है पैसे की उतना विड्रॉ करते हैं, जब ज़रूरत होती है तब विड्रॉ करते हैं। और यहाँ पे रेगुलर टाइम है हर एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद, और एक फिक्स्ड अमाउंट वो हर मंथ लेंगे ही लेंगे। ठीक है जी, तो इसमें जो हम मेथड यूज़ करते हैं उसको हम प्रोडक्ट मेथड कहते हैं, और इसमें जो ड्राइंग को कैलकुलेट करने का मेथड लगाएंगे उसको हम क्या बोलते हैं, एवरेज पीरियड मेथड। तो बच्चों जो प्रोडक्ट मेथड है उसके आगे दो मेथड होते हैं, एक सिंपल मेथड है और दूसरा प्रोडक्ट मेथड। तो सिंपल मेथड में आपको पता है कैसे आता है, interest on drawing is equal to amount of drawing into rate by सौ कर देते हैं। और जो प्रोडक्ट मेथड है उसमें हम क्या करेंगे, जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग वो कैसे आएगा, total product into rate by सौ इंटू वन बाई ट्वेल्व। ठीक है बच्चों, चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। एवरेज पीरियड मेथड क्या है तो एवरेज पीरियड मेथड की अगर हम बात करें, इंटरेस्ट का फॉर्मूला पहले मैं आपको बता देता हूँ वो कैसे रहेगा। तो बच्चों वो आएगा amount of drawing, amount of drawing into rate by hundred into average period upon twelve. अब बात आई कि ये एवरेज पीरियड कैसे कैलकुलेट होगा, क्योंकि जैसा कि हमने बात करी है कि ये जो एवरेज पीरियड मेथड है वो कौन सा पीरियड होता है, रेगुलर वाला, ठीक है। मतलब रेगुलर पीरियड में पीरियड और रेगुलर अमाउंट, रेगुलर टाइम और रेगुलर अमाउंट वाले में ये मेथड लगता है ना। तो हम ड्राइंग किस में कर सकते हैं, वो मंथली बेसिस पे कर सकते हैं, वो क्वार्टरली बेसिस पे कर सकते हैं, वो सिक्स मंथली बेसिस पे कर सकते हैं। और एवरेज पीरियड कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ मंथ्स के हिसाब से। तो एवरेज पीरियड कैसे कैलकुलेट करते हैं, मंथली जो ड्राइंग्स होती हैं उसको एट बिगिनिंग, एट मिडल या एट एंड, ठीक है। तो ड्राइंग्स के अमाउंट को तो आप 12 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, और एवरेज मंथ कितने हो गए, साढ़े छः, मिडल कितने होंगे छः, और एंड के कितने होंगे साढ़े पाँच। और क्वार्टरली में एट बिगनिंग के कितने आएंगे साढ़े सात, मिडल के कितने आएंगे छः, और एंड के कितने आएंगे साढ़े चार। और सिक्स मंथली ड्राइंग्स यदि हैं तो उसमें नंबर ऑफ पीरियड पे क्या आएगा एवरेज पीरियड में साढ़े तीन, फिर मिडल में तीन और एंड में ढाई मंथ्स, ठीक है जी। तो अब आगे, when the rate date of drawing is not given, जब डेट ऑफ ड्राइंग नहीं गिवन होगी तब जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है be calculated for six months, वो सिक्स मंथ्स के लिए कैलकुलेट कर दिया जाएगा छः बटे बारह करके। तो यहाँ पे जो उस वक्त एवरेज पीरियड की जगह हम सिक्स बाई ट्वेल्व लिख देंगे, बाकी formula will remain the same. चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। When rate of interest that is per annum is not given, जब पर एनम वर्ड ना गिवन हो, सिर्फ ये गिवन हो छः परसेंट या आठ परसेंट पर एनम वर्ड ना हो, तब हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैसे कंसिडर करते हैं, उसमें टाइम पीरियड कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैसे कैलकुलेट करेंगे, amount of drawings into rate by hundred, तब हम क्या करेंगे, टाइम पीरियड को कंसिडर नहीं करते। तो ये थे फॉर्मूले हमारे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को कैलकुलेट करने के। तो बच्चों अब एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चंस में आएंगे, जिसको मैक्सिमम बच्चे इग्नोर करके जाएंगे तो बहुत बड़ी गलती होगी, ठीक है जी। तो मैं अब आपको ये दो डिफरेंसेस करवा रहा हूँ, रादर तीन डिफरेंसेस कराऊंगा, लेकिन इसमें सभी अभी दो डिफरेंस सामने नजर आ रहे हैं आपको जो वो करेंगे। वो पहला डिफरेंस है difference between fixed capital account and fluctuating capital account का। बच्चों फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल में जो accounts है वो नंबर ऑफ accounts कौन से बनते हैं फिक्स्ड कैपिटल में दो, और फ्लक्चुएटिंग में क्या बनेंगे वन, ठीक है जी। और फ्रीक्वेंसी ऑफ चेंज इसमें डज नॉट चेंज, सिर्फ तभी चेंज होता है जब वो कैपिटल लेके आते हैं या कैपिटल विड्रॉन होती है। और इसमें बैलेंस चेंज होता रहता है जैसे ही कोई उनको प्रॉफिट लॉस सैलरी कमीशन वगैरह मिलता है।
हर ट्रांजैक्शन के बाद, ठीक है बच्चों, जो भी पार्टनर्स को जानी है। Transferring the transactions, transaction relating to capital are transfer to fixed capital account, ठीक है, and transaction of drawing interest, salary, commission, share of profit loss transfer to current account. इसमें दो अकाउंट बनने हैं ना, और यहाँ पे ऑल ट्रांजैक्शन चाहे वो कोई भी है, कैपिटल से रिलेटेड है, ड्राइंग्स है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, salary, commission, share of profit loss, वो किसमें ट्रांसफर हो जाएगा सारा कैपिटल अकाउंट में। और बैलेंस कहाँ होता है? बैलेंस होता है capital accounts are have credit balance. तो कैपिटल के यहाँ पे हमेशा क्रेडिट बैलेंस रहेंगे क्योंकि जो बाकी एडजस्टमेंट्स है वो करंट अकाउंट में चली जाती हैं। और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट में कौन से रहेगा? डेबिट भी बैलेंस हो सकता है और क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है। ठीक है बच्चों, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। Difference between capital account and current account. तो बच्चों जो कैपिटल और करंट अकाउंट है उसमें उसका क्या डिफरेंस है, ठीक है, तो उसका पहले डिफरेंस देखिए। उसमें सबसे पहले नीड की बात करेंगे। Capital account is maintained in all the cases whether following fixed method या फ्लक्चुएटिंग मेथड। कैपिटल अकाउंट तो बनना ही बनना है, बट करंट अकाउंट तभी बनता है जब फिक्स्ड मेथड कैपिटल बनाने का हम फॉलो कर रहे हैं। दूसरा है बच्चों balance of account. Capital account will always have a credit balance and balance of current account have a credit और डेबिट बैलेंस। तब उसको क्या बोलते हैं हम? क्रेडिट या डेबिट बैलेंस। उसके बाद है nature. In case of fixed capital, capital account balance generally remains unchanged from year to year. वो अनचेंज रहता है, वो चेंज नहीं होता। ठीक है बच्चों, और जो करंट अकाउंट का बैलेंस है वो हमेशा चेंज होता ही रहता है। ठीक है, balance of current account doesn't change when capital introduced और विड्रॉन बाय पार्टनर्स। तब उसमें करंट अकाउंट में बैलेंस में कोई चेंज नहीं आता। और उसके बाद transaction, capital account records the amount invested by the partners. Capital account में कौन सा रिकॉर्ड रखा जाता है? जो पार्टनर्स इन्वेस्ट कर रहे हैं अमाउंट। और करंट अकाउंट में कौन सी ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड किया जाएगा? ड्राइंग्स को, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स को, salary, commission, profit and loss को। ठीक है बच्चों, तो चलिए इसके बाद मैं आपको एक और डिफरेंस करवाता हूं, फिर ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब आपको मैं एक डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस जो बनेंगे उसमें से आएगा। ठीक है, तो आपको मैं इस तरीके से बता रहा हूँ ताकि आपका फोकस इन्हीं पॉइंट्स को समझने में रहे। ठीक है जी, आप ताकि दूसरी चीज़ों पे फोकस ना करें, इसलिए मैं थोड़ा सा उसको हाइड भी कर रहा हूँ ताकि कंसंट्रेशन आपकी यहाँ रहे। चलिए अब हम बात करते हैं difference between drawings against capital and drawing against profit. बच्चों सबसे पहले <coughs> where debited, it is debited to capital account, ठीक है, और ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट तो उसमें it is debited to drawings account. और उसके बाद क्या है बच्चे, part, it is against capital. और दूसरा क्या है, it is against expected profit of for the year. और उसके बाद इफेक्ट क्या आएगा? It reduces capital immediately और withdrawal. So it reduces capital when final accounts are prepared and drawing is transfer to the debit of the partners capital account. और जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है, no interest, uh, it is not considered for calculating interest on drawing and it is considered for calculating interest on drawing. और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या है बच्चों? It is considered for calculating interest on capital and it is not considered for calculating interest on capital. तो बच्चों इसी के साथ ये टॉपिक कंप्लीट होता है और ये चैप्टर भी कंक्लूड होता है। I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप इसी तरह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियोस देखते रहिए और अपना कोर्स कंप्लीट करते रहिए। Wishing you good luck, happy learning.